ये सरकार को गिराने वाला खुद खुद गिर जाएंगे और सरकार गिरने वाली नहीं है। पारा टीचर का मामला हो, सहायक पुलिस का मामला हो, इन सब विषयों पर सरकार गंभीरता से विचार कर रही है।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं The HD News और मैं हूं आपके साथ गौरी रानी। झारखंड में एक बार फिर HEMANT SOREN सरकार को अस्थिर करने की कोशिश रची गई है और इस बार JMM के पूर्व कोषाध्यक्ष रवि जायसवाल का नाम सामने आ रहा है। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता हैं। हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये दूसरी बार ऐसा हो रहा है जब झारखंड सरकार को अस्थिर करने की कोशिश की जा रही है। क्या कुछ कहेंगे इस पर?
देखिए, लोग सोचते कुछ हैं, यानी जनता का दिया हुआ मैंडेट है
हम्म, हम्म,
और फुल बहुमत की सरकार है, कोई जोड़ तोड़ की सरकार नहीं है।
हम्म, हम्म,
इसलिए सरकार को गिराने वाला खुद खुद गिर जाएंगे और सरकार गिरने वाली नहीं है।
हम्म, हम्म,
और पूरा महागठबंधन एकजुट है और हमारे माननीय मुख्यमंत्री के नेतृत्व में कोविड काल में हो या अभी क्षेत्र में विकास के लिए चाहे सड़क हो, बिजली हो, पानी हो, शिक्षा हो, सिंचाई हो, हर क्षेत्र में चौमुखी विकास हो रहा है।
हम्म, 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 हम्म,
ये राज्य के लोकप्रिय सरकार है।
हम्म,
लोग उथल पुथल करना चाहते हैं, लेकिन ये साजिश नहीं चलेगी, उनका नकाब होगा और सरकार कार्यकाल पूरा करेगी और जो जनता की जो भावना है उनके अनुकूल सरकार काम करेगी।
हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल, तो एक तरफ जहां विकास अब गति पकड़ी है, कोविड भी काफी हद तक कम हुआ है, तो ऐसे में धीरे-धीरे जब विकास की गति पकड़ी है तो सरकार को अस्थिर करने की कोशिश की जा रही है। दूसरी बार ऐसा ऐसा मामला सामने आया है, तो क्या कहीं ऐसा कहा जा सकता है कि जो सरकार के अंदर जो विधायक हैं या जो जनप्रतिनिधि हैं वो कमजोर पड़ रहे हैं और इसीलिए उन्हें प्रलोभन दिया जा रहा है?
देखिए, हमारे जितना महागठबंधन के माननीय विधायक हैं
हम्म,
सभी एकजुट हैं और जनता के प्रति जवाबदेह हैं, जिम्मेवारी है क्षेत्र में विकास कैसे हो।
हम्म, हम्म,
और लगातार हमारे माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने सभी माननीय मंत्रियों से, माननीय विधायकों से लगातार मिलते रहते हैं और क्षेत्र में विकास कैसा हो रहा है, क्या करना चाहिए, इन विषय पर पूरा अवगत होते रहते हैं और काम करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब कौन क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, कौन गिराते बनाते हैं, उससे सरकार का कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
ठीक है, आखिरी सवाल लूंगी सर। सहायक पुलिसकर्मी आपके घर से महज एक किलोमीटर दूर ही वहां पर धरने पर बैठे हुए हैं, पिछले 25 दिन से आंदोलनरत हैं, त्योहार भी बीत गया लेकिन वो खुले मैदान में आंदोलन कर रहे हैं। आज पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास भी उनसे मिलने के लिए वहां जा रहे हैं। इससे पहले भी सांसद संजय सेठ हो, दीपक प्रकाश हो, वो मिलने के लिए गए, राज्यपाल को ज्ञापन भी सौंपा है इन, उनके मामले को लेकर के। लेकिन आपकी सरकार से कोई भी अधिकारी, पदाधिकारी या फिर जनप्रतिनिधि उनसे मिलने नहीं पहुंचा, सूद लेने नहीं पहुंचा। क्या लगता नहीं है आपको कि सरकार के तरफ से भी किन्हीं को जाने चाहिए उन लोगों से मिलने के लिए? हजारों की संख्या में आए हुए हैं सभी लोग।
देखिए, जिन लोग जा कर के घड़ियाली आंसू बहाते हैं
हम्म।
और जिन लोगों ने बहाली प्रक्रिया शुरू की थी सहायक पुलिस का, वो खुद लिख दिए थे कि इनका नियुक्ति तीन बरस की होगी, जो टर्म कंडीशन था।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब फुल फ्लेजर गवर्नमेंट था तो उनको एक ही बार अस्थायी नियुक्ति करना चाहिए, जिस तरह से होमगार्ड की नियुक्ति होती है कि भाई ड्यूटी करेंगे तो वेतन मिलेगा, नहीं करेंगे तो नहीं मिलेगा, कम से कम एक रोजगार मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जो भी गड़बड़ियाँ अभी सामने आ रही है, सब पूर्ववर्ती सरकार का दिया हुआ है, उसको हम लोग धीरे धीरे ठीक कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि जैसी नई सरकार गठन हुआ तो देश प्रदेश कोविड काल से पूरा इस आपदा से निपटने में समय डेढ़ बरस बीत गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद भी हम लोग विकास का जो ज़रूरतमंद है सब काम चालू रखे।
हम्म।
अब धीरे धीरे जो चाहे पारा टीचर का मामला हो, सहायक पुलिस का मामला हो, अन्य मामला हो, इन सब विषयों पर सरकार गंभीरता से विचार कर रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये गरीबों की सरकार है, सबको न्याय मिलेगा।
सबको न्याय मिलेगा तो क्या सहायक पुलिसकर्मी के लिए भी सरकार सोच रही है, तो क्या उन तक सरकार जाएगी बात करने के लिए? अब तक तो नहीं गई है।
देखिए देखिए लोकतंत्र में कई चैनल है काम करने का, कोनो बंद पर हैं, कोई सरकारी भी हैं तो उनका कुछ वेतन नहीं मिल रहा है।
हम्म।
तो इन सब विषयों पर लोग लोकतंत्र में मांग करने का सबका अधिकार है, लेकिन सरकार सही समय पर सही निर्णय लेगी।
हम्म। बिल्कुल, तो हमारे साथ इस वक्त बात कर रहे थे श्रम मंत्री Satyanand Bhokta जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि सरकार हर विषय पर गंभीर है और बहुत जल्द अनुबंध पर जो काम कर रहे हैं, चाहे वो पारा शिक्षक हो, चाहे वो सहायक पुलिसकर्मी हो, जो आंदोलन कर रहे हैं उनके लिए भी सरकार सोच रही है, कानूनन जो प्रक्रिया है उस पर विचार कर रही है, कानून की राय ले रही है और उसके बाद बहुत जल्द निर्णय सामने आएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम और खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें द HD news.